नमस्कार बच्चों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel home science में, जहां पे आज आप सभी देखने वाले हैं M A third semester home science की क्लास। जी हाँ, थर्ड सेमेस्टर, ओके। और पेपर है आपका फर्स्ट पेपर, आपका फर्स्ट है, आप सभी को पता है Reasarch methodology, जिसे हम हिंदी में अनुसंधान पद्धति शास्त्र के नाम से जानते हैं, ठीक। तो आप याद रखना, सबसे पहले आप सबको ये बहुत ही अच्छे से पता होना चाहिए जो पढ़ रहे हैं, जैसा कि आप Reasarch methodology पढ़ रहे हैं तो इसका अर्थ और परिभाषा याद रखना बहुत ही अनिवार्य है, ठीक। तो रिसर्च की परिभाषा, अनुसंधान क्या है, पद्धति शास्त्र क्या है, मैंने पढ़ाया हुआ है, ठीक। तो ये सब आप सब ज़रूर याद रखना, अभी तक नहीं याद है तो आप नोट कर लेना। आप, आपके पास सीरीज़ भी उपलब्ध होगी या बुक होगी, तो कुछ भी है आपके पास, जो भी रिसोर्सेस है उसके माध्यम से आप ये Reasarch methodology का अर्थ और परिभाषा ये सब याद कर लेना, ठीक, क्योंकि ये प्रश्न आपको ज़रूर देखने को मिलेगा, ठीक। तो आज, आज हमने बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न को शामिल किया है जो आपके पेपर के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है, ठीक। तो आज का वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए जो पहली बार जुड़े हैं चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर ले, वीडियो को शेयर लाइक अवश्य किया करें, क्योंकि आप सबको पता है आपकी टीचर आपके लिए सिर्फ महत्वपूर्ण प्रश्नों को ही शामिल करती हैं, ठीक। तो आगे बढ़ने से पहले जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करें और वन लाइक तो बनता ही है, आपकी टीचर आपके लिए इतना सब कुछ करती है तो आप भी लाइक शेयर तो कर ही सकते हो, है ना, क्योंकि गुरु की आज्ञा मानना चाहिए, ठीक, अगर आपको पसंद आ रहा है तो, ओके। क्योंकि आपकी टीचर आपसे कुछ नहीं, सिर्फ लाइक शेयर इतना ही बोलती हैं, और जो पहली बार जुड़ते हैं उनको जुड़ने के लिए अच्छे से बोलती हैं ताकि चैनल को सब्सक्राइब किए रहें और आपके पास मैसेज, जैसे ही मैं कोई भी क्लास अपलोड करती हूँ या लाइव क्लास लेती हूँ, आपके पास मैसेज पहुँच जाता है और आप आसानी से देख पाते हो, है ना। और अगर सब्सक्राइब नहीं किए रहते हो तो आपके पास मैसेज नहीं पहुँचता और कमेंट में बोलते हो मैम आपकी क्लास का मुझे मैसेज नहीं मिलता है, तो ऐसा बिल्कुल मत करिए, चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिए, ठीक। तो पहला प्रश्न आज की क्लास का पहला प्रश्न है बच्चों, पहला प्रश्न आप देख पा रहे हैं स्क्रीन पर लिखा है, तथ्य संकलन का महत्व बताइए। जी हाँ, तथ्य क्या है, इसका संकलन का क्या महत्व है, ठीक। तो तथ्य संकलन के महत्व के बारे में हम कुछ बिंदुओं के टॉपिक पर चर्चा करेंगे। बिंदु हैं, ठीक, और वन टू ऐसे करके हैं, इन सभी महत्व के बारे में जानेंगे आज के इस वीडियो में, ठीक। तो तथ्य के हमेशा हम बोलते हैं ना, ये भी इम्पोर्टेंट होता है, है ना। हर एक प्रश्न में दिया रहता है, निम्न प्रकार के हैं, निम्नलिखित प्रकार है, निम्न, निम्न महत्व होते हैं, निम्न ऐसे ऐसे कई तरह से दिए रहता है। जैसे तथ्य संकलन क्या है, तो तथ्य संकलन का अर्थ है, ऐसे आगे लिख देते हैं ना, इससे क्या होता है, पॉइंट बढ़ जाता है। पॉइंट मतलब जैसे दो सौ शब्दों में आपको लिखना है ना, तो दो सौ शब्दों में इन शब्दों को काउंट कर दिए, काउंट कर दीजिए, तो क्या हुआ, आपका बढ़ गया है ना। तो आप सब भी ज़रूर लिखा करें, ओके, ना कि फिजूल की बातें लिखें। ये लिख सकते हो, जैसे कि यहाँ पे दिया गया है तथ्य संकलन के महत्व के संबंध में कुछ महत्वपूर्ण बिंदु निम्न प्रकार से हैं, ठीक। आइए उन बिंदु को देखते हैं। पहला आपके स्क्रीन पर आता है, कह रहा है तथ्य संकलन वैज्ञानिक विधि का एक महत्वपूर्ण आधारभूत पद है, ठीक। तथ्य संकलन के बिना वैज्ञानिक विधि अधूरी रह जाती है और उपयोगहीन हो जाती है, ठीक। जो वैज्ञानिक विधि प्रयोग मेथड प्रयोग किया जाता है, साइंटिफिक मेथड है ना, तो जो मेथड आप यूज़ करते हैं, विधि यूज़ करते हैं, उस मेथड में ये तथ्य संकलन बहुत ही उपयोगफुल होता है, क्योंकि इसके बिना वैज्ञानिक विधि अधूरी रह जाती है और उपयोगहीन हो जाती है, ठीक। सेकंड बिंदु है आपका सामाजिक अनुसंधान, सोशल रिसर्च आपने पढ़ा होगा, सामाजिक अनुसंधान पढ़ाएंगे, अगर नहीं पढ़ा है तो पढ़ाएंगे। मनोवैज्ञानिक अनुसंधान और शैक्षिक अनुसंधान और सामाजिक सर्वेक्षण के क्षेत्र में जो तथ्य संकलन का एक महत्व या उद्देश्य यह भी है कि इन्हीं तथ्यों के आधार पर तुलनात्मक अध्ययन सरलता से किए जा सकते हैं। इसी तथ्य के आधार पर जो तुलनात्मक अध्ययन होता है, एक दूसरे से कंपैरिजन होता है, उसको बहुत ही सरलता से हम कर सकते हैं, ठीक। थर्ड बिंदु है सामाजिक अनुसंधानों में तथ्य संकलन के आधार पर ही अनुसंधान समस्याओं या सामाजिक समस्याओं का हल वैज्ञानिक ढंग से ढूंढना सरल होता है। ये जो समस्याएं होती हैं उन्हें ढूंढने के लिए, वैज्ञानिक ढंग से ढूंढने के लिए भी उपयोगी होता है आपका तथ्य संकलन। किसमें? सामाजिक अनुसंधान में, ठीक। फोर आता है सामाजिक अनुसंधानों में तथ्य संकलन में अनुसंधानकर्ता को सामाजिक जीवन, सामाजिक व्यवहार, अनुक्रियाएं और मनोवैज्ञानिक व्यवहार को देखने का और इसी संबंध में ज्ञान प्राप्त करने का अवसर मिलता है। फाइव है तथ्यों का संकलन जितना ही वैज्ञानिक और शुद्धतम होता है, शोध समस्या के संबंध में उतना ही शुद्ध ज्ञान प्राप्त होता है, ठीक। सिक्स सामाजिक सर्वेक्षण में तथ्य संकलन के आधार पर न केवल सामाजिक समस्याओं का समाधान किया जाता है, बल्कि तथ्यों के आधार पर सुधारात्मक परिवर्तन नियोजित करने में बहुत ही सरलता होती है। अगर आप सामाजिक सर्वेक्षण कर रहे हैं, है ना, उस दौरान क्या होगा, कोई ऐसी केवल सामाजिक जो समस्याएं होंगी उन्हीं का समाधान किया जाता है, ठीक, किसके द्वारा? तथ्य संकलन के आधार पर, ठीक। बल्कि अगर हम देखें तो बल्कि क्या होगा कि जो तथ्य हैं उन्हीं के आधार पर हम जो सुधार कर रहे हैं, परिवर्तन कर रहे हैं, वो नियोजित करने में हमें बहुत ही आसानी होती है। ठीक, उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न रखा है आपके लिए मैंने, सॉरी बच्चों, नेक्स्ट है आपका प्राथमिक एवं द्वितीयक में जो प्राथमिक तथ्य हैं और द्वितीयक तथ्य में हैं उनमें अंतर बताइए। ठीक, प्राथमिक तत्व कौन से होते हैं, जैसे आइए जानते हैं प्राथमिक और द्वितीयक तत्व में अंतर, तथ्यों में, सॉरी अच्छा तत्व बोल दिया मैंने। तो पहला है द्वितीयक तथ्यों की अपेक्षा जो प्राथमिक तथ्य होते हैं अधिक मौलिक होते हैं। मौलिक क्या होता है आइए जानते हैं, क्योंकि उनका संकलन स्वयं अनुसंधानकर्ता द्वारा अध्ययन की आवश्यकता अनुसार होता है। ठीक, ऐसी मौलिकता का द्वितीयक सामग्री तथ्यों के सापेक्ष रूप में अभाव देता देखा जाता है। ठीक, सेकंड है प्राथमिक तथ्य द्वितीय द्वितीयक तथ्यों की अपेक्षा अधिक विश्वसनीय होते हैं, क्योंकि इन्हें अनुसंधानकर्ता अपनी उपकल्पना में उपकल्पना के परीक्षण के लिए या अध्ययन विषय के लक्ष्यों को ध्यान में रखते हुए किसी वैज्ञानिक प्रविधि के द्वारा वस्तुनिष्ठ ढंग से स्वयं अथवा अपने निर्देशन में एकत्र करता है। ये तत्व ऐसे होते हैं बच्चों कि जिनको अन्य वैज्ञानिकों द्वारा स्थापित किया जा सकता है। ठीक, प्राथमिक तथ्य तुलना की दृष्टि से अधिक प्रमाणित होते हैं। जो प्राथमिक तत्व होते हैं अगर हम उन द्वितीयक तत्वों से कंपेयर करें तो वो अधिक प्रमाणिक होते हैं। कौन द्वितीयक तथ्यों से अधिक प्रमाणिक आपका प्राथमिक तत्व होता है। ठीक, नेक्स्ट आता है आपका प्राथमिक तथ्य तथ्य अध्ययनकर्ता या अन्वेषणकर्ता के स्वयं के निर्देशन में संकलित किए जाते हैं। ठीक, किंतु द्वितीयक तथ्य अन्य लोगों द्वारा संकलित तथा उपयोग किए जाते हैं। फोर है प्राथमिक तथ्यों का प्रयोग पहली बार किया जाता है, यानी पहली बार संकलित की गई सामग्री का पहली बार उपयोग किया जाता है, जबकि किंतु इसी सामग्री तथ्यों का दूसरी बार प्रयोग करने पर द्वितीयक तथ्य कहलाते हैं। ठीक, सेकंड आता है प्राथमिक तथ्य क्षेत्रीय कार्य के आधार पर पहली बार संकलित किए जाने के कारण नवीन होते हैं, किंतु द्वितीयक तथ्य पूर्व में किए गए अन्वेषणों के अंतर्गत एकत्र किए जाने के कारण पुराने होते हैं और द्वितीयक तथ्यों का पुरानापन कई बार वर्तमान का विश्लेषण करने में कठिनाई उत्पन्न कर देता है। तो I hope आज आपका सेशन बहुत अच्छा रहा होगा, है ना, क्योंकि मैंने दो प्रश्न शामिल किए, दोनों अच्छे हैं अपने।
फिर उसके बाद सिक्स पॉइंट आता है, प्राथमिक तथ्य जो होता है बच्चों वो संकलन अनुसंधान करता। अभी तक लाइक नहीं किया तो एक लाइक तो बनता है आपके टीचर के लिए, लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। जो पहली बार जुड़े हैं चैनल को सब्सक्राइब भी अवश्य कर लिए। ठीक, अनुसंधानकर्ता स्वयं ही अपनी अध्ययन समस्या के अनुरूप करता है, इसीलिए वह आसानी से यह निर्णय कर पाता है कि उसके अध्ययन हेतु कौन से तथ्य उपयोगी है और कौन से नहीं उपयोगी है, किन तथ्यों को अध्ययन में रखना चाहिए, किन्हें हटा देना चाहिए। किंतु द्वितीयक तथ्य जो होते हैं संकलनकर्ता को कई बार ऐसे महत्वपूर्ण तथ्यों के एकत्रण से वंचित रहना पड़ता है जिनकी निरर्थक मानकर प्राथमिक तथ्यों के संकलनकर्ता ने अपने अध्ययन में सम्मिलित नहीं किया था। ठीक, इस संबंध में धात्य ध्यातव्य है कि प्राथमिक और द्वितीयक तथ्य सापेक्ष होते हैं। किसी अध्ययन में कौन से तथ्य प्राथमिक होंगे और कौन से द्वितीयक होंगे, यह बात वास्तव में अनुसंधानकर्ता के लक्ष्य से संबंधित होती है। और एक अनुसंधानकर्ता जो होता है, रिसर्च करता होता है, उसके लिए तथ्य प्राथमिक है वह ही नहीं, वही तथ्य अन्य अनुसंधानकर्ताओं के अध्ययनों में प्रयोग किए जाने पर द्वितीयक तथ्य कहलाते हैं। अब नॉर्मली जान लीजिए, जैसे कोई भी टॉपिक है, कोई भी वस्तु है, आप अपने भाषा में कोई भी वस्तु ले लीजिए, अगर हम उस, उस वस्तु का फर्स्ट टाइम प्रयोग कर रहे हैं तो वो वस्तु फर्स्ट टाइम प्रयोग की जा रही है तो वो प्राथमिक हुई, और सेकंड टाइम की जा रही है तो द्वितीयक हुई, है ना। उसी तरह ये भी है। रिसर्च में लाई गई कोई भी जो रिसर्च सामाजिक अनुसंधान के लिए प्रयोग की जा रही है वो प्राथमिक है और उसी को किसी और अनुसंधान में सेकंड द्वितीय बार यूज किया जाता है तो वो द्वितीयक तथ्य कहलाता है। I hope आज का सेशन आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, इम्पोर्टेंट रहा है और आपने बहुत कुछ जाना। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। आप सभी का दिन अच्छा हो, तब तक के लिए जय माता रानी।